Lakshadweep एक अवलोकन। अरब सागर में 36 द्वीपों की एक श्रृंखला। Lakshadweep समुद्र से प्यार करने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए एक संपूर्ण घूमने का स्थान है। 1956 से Lakshadweep मिनिकॉय और अमीन दीवी द्वीप समूह के रूप में जाना जाता है, जब ये एक केंद्र शासित प्रदेश बन गया। Lakshadweep का नाम बदलकर 1973 में एक संसदीय अधिनियम के बाद अस्तित्व में आया। द्वीप पारिस्थितिकीय रूप में मालदीव के द्वीपों के समान है, जिनमें प्रवाल भित्तियां, प्रवाल द्वीप, लैगून और अदूषित समुद्र तट शामिल हैं। कवरत्ती का मुख्य प्रशासनिक द्वीप कोच्चि के पश्चिम में लगभग 400 किलोमीटर है और अधिकांश द्वीप मुख्य भूमि भारत से 220 से 450 किलोमीटर की सीमा के भीतर हैं। 2011 की पिछली जनगणना के अनुसार इस शांत द्वीप समूह में केवल 11 द्वीप ही बसे हुए हैं। कई द्वीप केवल रेत की सलाखों और एटोल हैं, जिनमें ताजे पानी का कोई स्रोत नहीं है। ऐसा ही एक द्वीप पराली एक कहा जाता है, जो अब समुद्र के कटाव के कारण जलमग्न चट्टान है। द्वीपों को तीन समूहों में बांटा गया है, अर्थात अमीनी दीवी, लक्काडीव और मिनिकॉय। अमीनी दीवी में चेतलाल, किल्टन और कदमत द्वीप शामिल हैं। कदमत अपने स्कूबा डाइविंग स्थलों के लिए जाना जाता है और उन कुछ द्वीपों में से एक है जहां रिजॉर्ट हैं। द्वीपों का Lakshadweep समूह सबसे बड़ा है, जिसमें प्रमुख द्वीप एंड्रोथ, कवरत्ती, अगत्ती और बंगाराम हैं, जबकि 10,720 निवासियों के साथ एंड्रोथ द्वीप सबसे बड़ा है। कवरत्ती Lakshadweep केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी है। अगत्ती में यूटी में एकमात्र हवाई अड्डा है और बंगाराम एक रिजॉर्ट द्वीप है। मालदीव के करीब द्वीपों के सबसे दक्षिणी में मिनिकॉय क्लस्टर हैं। सभी पर्यटकों, भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय को Lakshadweep की यात्रा पर जाने के लिए परमिट की आवश्यकता होती है। इन परमिटों की व्यवस्था Lakshadweep टूर पैकेज बेचने वाले अधिकृत एजेंटों द्वारा की जा सकती है। Lakshadweep का इतिहास। संस्कृत में Lakshadweep का अर्थ है एक लाख द्वीप। पुरातात्विक खोज बौद्ध धर्म की ओर प्राचीन अतीत में द्वीपवासियों का विश्वास होना की ओर इशारा करती है। हालांकि स्थानीय परंपराओं ने केरल के चेरा वंश के राजा चिरामन पेरुमल की अवधि में पहले बसने वालों को नीचे रखा। ऐसा माना जाता है कि वो कुछ स्रोतों के अनुसार अरब व्यापारियों के प्रभाव में हिंदू धर्म से इस्लाम में परिवर्तित हो गया। जल्द ही वो कोच्चि के पास क्रेंगानोर या कोडुंगलोर से मक्का की तीर्थ यात्रा के लिए निकल पड़े। राजा कभी नहीं लौटा। खोजी दलों को नौकायान नौकाओं में भेजा गया था, जिनमें से एक बांगराम द्वीप के तट पर जहाज को नष्ट कर दिया गया था। अन्य नावों ने भी इन द्वीपों पर जाप किया और कई लोगों ने इन द्वीपों का अपना नया घर बनाने का फैसला किया। अमीनी, कवरत्ती, एंड्रोट और कल्पेनी के द्वीप जल्द ही बसे हुए थे। इन लोगों को समय पर उबैदुल्ला नाम के एक श्रद्धेय संत ने इस्लाम में परिवर्तित कर दिया था, जो जेद्दा से इन तटों पर उतरे थे। शुरू में उनके उपदेशों का विरोध हुआ, लेकिन उन्होंने जल्द ही लोगों को नए धर्म को अपनाने के लिए राजी कर लिया। इस्लाम आज Lakshadweep का मुख्य धर्म है, जिसका छियानवे प्रतिशत से अधिक पालन करते हैं। उबैदुल्ला को एंड्रोट पर द्वीपों में दफनाया गया। चोल तमिलनाडु के पावर हाउस सीफेयरिंग राजवंश ने ग्यारहवीं शताब्दी में इन द्वीपों पर अधिकार कर लिया था। समुद्री व्यापार मार्ग पर होने के कारण ये द्वीप एक इनामी संपत्ति थे।
चोलों से ये उत्तर केरल के कन्नूर राज्य में चला गया, इसलिए मपिल्लास के साथ सांस्कृतिक संबंध महत्वपूर्ण है। पुर्तगालियों, टीपू सुल्तान और अंग्रेजों ने बाद में इस पर शासन किया, जब तक कि ये स्वतंत्रता के समय भारतीय संघ का हिस्सा नहीं बन गया।